आप देख रहे हैं KS24 पलपल की खबर पाली के आसपास जंगलों में विचण करने वाले हीरण चीतलों के जुन से एक हीरण विचण कर पाली के सराईपाली महले में पहुँझ गया जहां वा कुट्तों के हमलों से घायल हीरण का पसुची के सकद्वारा इलाज किया गया बता जा रहा है कि बुधवार दोपर तीन बजे हीरणों का सम्मू सराईपाली जंगल के पास था इसी बीच वहां कुछ कुट्ते पहुँच गया कुट्तों को देखकर जुन में अफ्रात तफरी मच गयी जिससे एक हीरण जुन से अलग थलग हो गया जिसे अवारा कुट्तों ने नोच नोच कर लहुलुहान कर दिया आसपास खड़े लोगों ने घाल हिरण को कुट्तों के चुंगल से अलग किया और उसे सुरक्षित कबजे में लेकर वन विभाग और डायल 112 को सुझना दी मौके पर पहुँचे वन विभाग एवं 112 की टीम ने हिरण को पसुच की सालर ले जाकर उसका इलाज खराया हम आपको बदा दें कि पाली के आसपास आर से दस किलो मीटर के दैरे में हिरण का आइस्थाई रहवास है जो की गर्मी के दिनों में चारे और पानी की तरास में अबादी छेत्रों में पहुँच जाते हैं और यहां अवारा कुत्तों का सिकार बन जाते हैं विभत कुछ मा में कुत्तों के हमले से हिरण के घायल होने की आधा दर्जन से भी अधिक घटना हो चुकी है पालीवन परिछेत्र में प्रतिवर्ष एक दर्जन से भी अधिक हिरण सड़क दुरगटना अत्वा कुत्तों के हमले में अकाल मौत का भी सिकार हो जाते हैं केसन 24 नीज के लिए कोर्बा से संतोस दिवान की रिपोर्ट